क्या कहती है हमारी राशि? कैसा हो हमारा विजिटिंग कार्ड? कैसा रहेगा हमारा भविष्य? कौन सा रंग करता है हमको सूट? क्या कहता है हमारा आज का भविष्य फल? नौकरी में कब मिलेगी तरक्की? व्यापार में कैसे होगी बढ़ोतरी? विवाह, संतान, सम्मान, प्रतिष्ठा व ऐसे कई सवालों के जवाब के लिए।
मैं आ रही हूँ आपकी सभी समस्याओं का समाधान लेकर दर्पण नक्षत्र में।
ओम गण गणपतये नमः। वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। नमस्कार दर्शकों, मैं हूँ भूपेश कालरा और आप देख रहे हैं प्रातः दर्पण न्यूज। आप सभी का स्वागत है हमारे खास कार्यक्रम दर्पण नक्षत्र में। हमारे स्टूडियो में हमारी एक्सपर्ट हैं राखी देवरानी जी। राखी जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
नमस्कार।
तो दर्शकों, जैसा कि आप जानते हैं हमारे इस कार्यक्रम के बारे में बात करेंगे राशियों की। तो बात करते हैं मेष राशि से। तो मेष राशि के जातकों का कैसा रहेगा आज का दिन, बताएँगे हमारी एक्सपर्ट राखी जी।
मेष राशि के जातकों को आज बुधवार के दिन किसी निर्णय का इंतजार रहेगा। दिन अच्छा गुजरेगा। शुभ रंग होगा इनका पीला, शुभ अंक होगा नौ। उपाय है माता का, अपनी माँ का सम्मान व पूजा करें, यानी कि अपनी माता, अपनी स्वयं की माता जननी का सम्मान करें और पूजा पाठ करें।
जी, तो राखी जी, जैसे आपने बताया है कि माता का सम्मान करें, पूजा करें, और ये तो सब जानते हैं कि जो जननी माँ है, अगर हमने उन्हीं की पूजा नहीं की, उन्हीं की सेवा नहीं की, तो कैसे हम लोग, कहते हैं ना, एक भजन भी आया था कि बाहर भंडारे लगे हैं और अपनी माँ भूखी बैठी है, तो ऐसा तो बिल्कुल होना भी नहीं चाहिए, क्योंकि माँ का सम्मान नहीं किया जिसने जन्म दिया है, तो फिर बाहर जाके अगर आप भंडारे भी लगा रहे हैं तो उसका कोई फायदा नहीं है, कोई औचित्य नहीं है।
जी। जी बिल्कुल। जी बिल्कुल बिल्कुल। और मैं थोड़ा सा इसी बात पे एक और बात याद आई कुछ लोगों को, मैं आप बताऊँ कि मैंने ये भी देखा है कि जो लोग बेटी होने से भूपेश जी जो खुश नहीं होते हैं, उन जब पुत्री की जो जन्म होता है उसके बाद वो खुश नहीं होते हैं, वही घर की या तो जैसी बड़ी बुजुर्ग होती हैं या कोई भी घर का सदस्य जब पुत्री के होने से ना खुश होता है, और वही लोग नौ देवी पे जब कन्या नहीं मिलती हैं तो घरों से खींच खींच के लाके कि अरे कन्या मिल जाए, अरे कन्या मिल जाए, लाके अपनी आठ नौ कन्याएँ पूरा करते हैं।
जी जी जी। जी। जी जी बिल्कुल।
तो इस प्रकार की मानसिकता को हमें बिल्कुल निकाल देना चाहिए कि हम मात्र नौ दिन आप उनकी आराधना कर रहे हैं तो माता आपसे कैसे प्रसन्न होंगी जब आप पूरे साल उस कन्या या उस महिला की या उस देवी समान स्वरूप माना जाता है माता का, उसका सम्मान अगर साल भर नहीं करेंगे और मात्र उन नौ दिनों के लिए आप मात्र कन्या के पूजन के कारण करेंगे तो यह भी गलत है।
बिल्कुल। और कहा भी जाता है कि कोख में अगर आप बच्चियों की हत्या करेंगे तो फिर आने वाले समय में भौवे कहाँ से लाएँगे।
जी।
ये बहुत ही एक ऐसी बात है, अहम बात है। और दर्शकों, हमारा कार्यक्रम का जो एक मकसद है वो यही है कि अच्छी राह बताना, अच्छे जीवन जीने के तरीके बताना और जो भ्रांतियाँ फैली हुई हैं उनको दूर करना।
जी।
तो ये बहुत बड़ी बात, एक मैसेज जा रहा है इस कार्यक्रम के माध्यम से कि अगर हम भ्रूण हत्या करेंगे, अगर हम कन्याओं की हत्या करेंगे तो फिर आगे आने वाले समय में ये संसार, ये प्रकृति नहीं चल पाएगी, क्योंकि मातृशक्ति के बिना प्रकृति नहीं चल सकती।
जी। जी।
वो ही जननी है, जगत जननी है।
जी।
तो बात करते हैं हम वृष राशि के बारे में।
जी। वृष राशि के जातकों को आज मन में उदासी रहेगी, किसी भी कार्य में मन नहीं लगेगा। शुभ रंग होगा इनका नीला, शुभ अंक होगा दो। उपाय है किसी जरूरतमंद की सहायता करें।
जी, तो वृष राशि के जातकों, आज आपको ज़रूरतमंदों की या जो निराश्रित हैं उनकी सहायता करनी है, कुछ ना कुछ दान जो जैसा दे सकते हैं, उनको कुछ खिला पिला सकते हैं, तो ये बहुत अच्छी बात है।
जी बिल्कुल।
कहीं ना कहीं आप एक अच्छा आपका पुण्य तो अर्जित होगा ही होगा और जो भी नेगेटिव एनर्जीज हैं वो पॉजिटिव में कन्वर्ट हो जाएंगी।
जी बिल्कुल।
तो मिथुन राशि के अगर हम जातकों की बात करें तो राखी जी, मिथुन राशि के जातकों का कैसा रहेगा आज का दिन?
मिथुन राशि के जातकों को आज किसी निर्णय का इंतजार रहेगा। रंग होगा इनका नीला, अंक होगा आठ। उपाय है गौ माता को हरा चारा खिलाएं।
जी, ये बहुत अच्छी बात है। बुधवार का दिन है और अगर आप गौ माँ को अगर हरा चारा खिलाते हैं तो आपके जो, जो रुके हुए काम हैं शायद वो बहुत जल्दी पूरे होते हैं।
जी। जी बिल्कुल बिल्कुल।
और कहीं ना कहीं गौ माँ को, वैसे तो गाय को खिलाना ही चाहिए चारा और हमेशा ही खिलाना चाहिए, लेकिन कुछ ना कुछ जब खास उपाय आते हैं, जब हमारी एक्सपर्ट बताती है तो उस दिन उसका कोई एक खास महत्व भी जुड़ जाता है।
जी। जी।
तो बात अगर हम करें कर्क राशि की, उससे पहले लेकिन राखी जी मैं आपको बात बताना चाहूँगा और पूछना भी चाहूँगा अपने दर्शकों के लिए कि जहाँ कहीं ना कहीं कहते हैं ना कि हिंदुओं में ही नहीं, हर जगह गाँव को बहुत इज्जत की जाती है, सब करते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं जो गायों के साथ गौ मांस को लेके बहुत सारी चीज़ें होती हैं, गायों को काटा जा रहा है, तो ये एक बड़ी दर्दनाक बात होती है।
ये दर्दनाक है भूपेश जी। और जब से थोड़ा सा अभी तो ये जो नया शासनकाल हमारा इसमें लगा है कि इसमें तो बिल्कुल कैसे भी, क्योंकि गायों को हाथ लगाने में भी, दूर से देखने में भी, उसको गंदी नज़र से देखने में भी अब लोगों में भय व्याप्त है।
हम्म।
ये अच्छी बात है, हम इसकी सराहना करेंगे।
जी बिल्कुल बिल्कुल।
तो और लेकिन जो गाय को हम लोग पूजनीय मानते हैं, क्योंकि गाय को माता से भी ज़्यादा दर्जा दिया गया है।
जी।
आप देखते होंगे रास्ते में किसी गाय, अगर मरी हुई गाय जो दिखती भी है लोगों को, तो उनको उसको वो जाके सम्मान देते हैं, उन पे चादर चढ़ाते हैं, लोग वहाँ पे पैसे चढ़ाते हैं।
जी।
क्यों? जिससे कि कोई अच्छा व्यक्ति इनको लेकर जाके इस राशि से उसको जो है उनको सम्मान सहित।
और कहते हैं राखी जी कि 33 कोट देवी देवताओं का वास होता है गाय में।
जी बिल्कुल बिल्कुल।
और साथ साथ एक बात और है जो दर्शकों आपको बताना चाहेंगे कि जब भी हम गऊ को या गाय को कुछ खिलाने जाते हैं तो कई बार देखा गया राखी जी लोग पॉलिथीन में ले जाते हैं, पॉलिथीन वहीं फेंक देते हैं, तो वो नहीं करना चाहिए, क्योंकि गाय पॉलिथीन भी खा लेती हैं और फिर बड़ी दिक्कत हो जाती है।
जी। जी। वो नहीं करना चाहिए। बिल्कुल, वो उन्हीं के लिए समस्या हो जाती है, या हम हमारे द्वारा खिलाई गई किसी चीज़ से उनको कोई नुकसान पहुंचे तो हमें ऐसा नहीं करना चाहिए। और गाय को तो आप कुछ भी ना करें तो डेली अगर आपको कहीं पे भी गाय मिलती है, अगर आपने घर में पाली है तो उस पर हाथ फेरना चाहिए आपको।
जी, ये, जी, बिल्कुल कहते हैं
चार पाँच मिनट बहुत सारी आपकी बीमारियों से आपको बिल्कुल विपदाओं से, परेशानियों से, बाधाओं से आपको निवारण मिलता है, क्योंकि गाय में तो देवता निवास करते हैं।
विपदाएँ। जी बिल्कुल। और कहते हैं राखी जी, दान जब दो तो अच्छे तरीके से दो, ऐसा ना हो आपका दान का सदुपयोग ना हो। तो अगर आप गाय को खिला रहे हैं तो कम से कम ये याद रखिएगा कि पॉलीथीन से हटा के, वैसे तो पॉलीथीन का प्रयोग ही नहीं करना चाहिए, क्योंकि गायों को देते हैं या हमारी नदियों में हम पॉलीथीन फेंक देते हैं, बहुत गलत बात है, ये कचरा नहीं होना चाहिए।
जी। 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 जी।
हमें खुद की जिम्मेदारी निभानी चाहिए, शहर को स्वच्छ और साफ रखना चाहिए।
जी।
बात करते हैं हम, लौटते हैं अपने बारे में, बात करते हैं कर्क राशि के बारे में।
कर्क राशि के जातकों को आज ये लोग असुरक्षित महसूस करेंगे, मन इनका अशांत रहेगा, शुभ रंग होगा इनका चमकीला लाल, शुभ अंक होगा सात, उपाय है कुत्ते को रोटी खिलाएँ।
जी, तो राखी जी, कुत्ते को रोटी खिलाने का उपाय है, जैसे कई बार लोग क्या करते हैं, देखा गया है आमतौर पे कुत्ते को टोस्ट टोस्ट वगैरह भी डाल देते हैं, या सिर्फ रोटी ही खिलानी होती है।
जी। जी। नहीं, रोटी भूपेश जी जैसा हमसे संभव हो सके। अब मैं तो अपनी बता रही हूँ कि मुझे हमेशा मेरे पास अपनी गाड़ी में एक टोस्ट का पैकेट रखा रहता है, तो मुझे रास्ते में भी अगर मैं काफ़ी अपने किसी काम से भी जाती हूँ तो अगर अपना शीशा खोल के कोई कुत्ता चलता फिरता भी नज़र आता है तो उसको, या छोटा कुत्ते का बच्चा, या आपको नॉर्मली तो सामान्य तौर पे हमें कुत्ते के लिए एक रोटी तो रोज़ निकालनी ही चाहिए, गाय के लिए भी एक रोटी रोज़ निकालनी चाहिए, देन फिर हमें अपना भोजन करना चाहिए।
जी जी।
गाय और कुत्ते की तो प्रतिदिन बहुत सारी ऐसी महिलाएँ हैं जो कि प्रतिदिन गाय और कुत्ते की रोटी को अलग से निकालती हैं।
जी, ये हमारी संस्कृति में भी है कि पहली रोटी गाय की और आखिरी रोटी कुत्ते की निकाली जाती है और तभी भोजन बनता है।
और जी। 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 जी।
तो दर्शकों, यहाँ समय हो चला एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद आपको बताएँगे जो आगे की राशियाँ हैं कैसा रहेगा उनका दिन। क्या कहती है हमारी राशि, कैसा हो हमारा विजिटिंग कार्ड, कैसा रहेगा हमारा भविष्य, कौन सा रंग करता है हमको सूट, क्या कहता है हमारा आज का भविष्यफल, नौकरी में कब मिलेगी तरक्की, व्यापार में कैसे होगी बढ़ोतरी, विवाह, संतान, सम्मान, प्रतिष्ठा, व ऐसे कई सवालों के जवाब के लिए
मैं आ रही हूँ आपकी सभी समस्याओं का समाधान लेकर दर्पण नक्षत्र में।
स्वागत है दर्शकों आप सभी का हमारे खास कार्यक्रम दर्पण नक्षत्र में। ब्रेक पे जाने से पहले बात चल रही थी कि कैसे दान पुण्य करना चाहिए और किस तरह से हमको जब भी हम दान करते हैं तो हमारे दान का सदुपयोग होना चाहिए। बात करते हैं अगली राशि जो कि है सिंह राशि। कैसा रहेगा इनका आज का दिन?
सिंह राशि के जातकों को मन में उथल पुथल रहेगी, निर्णय लेने में परेशानी होगी, शुभ रंग होगा इनका नीला, शुभ अंक होगा दो, उपाय है धार्मिक ग्रंथों का पाठ पढ़ें।
जी, धार्मिक ग्रंथ मतलब जिस तरह से भी वो पढ़ सकते हैं, जो भी उनके धार्मिक ग्रंथ हैं उनका पाठ जरूर करें।
जी बिल्कुल बिल्कुल, कोई भी इस टाइप की बुक जिससे हमें अच्छा मोटिवेश you know motivate कर रही है हमको, बिल्कुल बिल्कुल कुछ भी कर सकते हैं आप, बिल्कुल स्पिरिचुअल बुक्स, रामायण और गीता, कुछ भी, बिल्कुल बिल्कुल
जी, जो हमें जी मोटिवेट करती है, मोटिवेशनल जो बुक्स होती हैं ये, या स्पिरिचुअल बुक्स। देखिए, हिंदुओं के लिए रामचरितमानस है, श्रीमद् भगवद गीता है, मुस्लिम भाइयों के लिए कुरान शरीफ है, और हमारे जो, जो बाइबल है जो कि क्रिश्चियन लोग हैं, तो उस तरह से, या जो सिख भाई हैं उनके लिए गुरु ग्रंथ साहिब हैं, तो ऐसी कई रिलीजियस बुक्स हैं जिनका हम पठन पाठन कर सकते हैं, जिससे हमें शांति भी मिलती है।
बिल्कुल। जी जी जी, मानसिक शांति प्राप्त होती है।
जी बिल्कुल, तो ये तो करना भी चाहिए और अच्छा लगता है कहीं ना कहीं हम जब ये पुस्तकें पढ़ते हैं हमें ज्ञान भी अर्जित होता है साथ साथ दर्शकों, और कहीं ना कहीं हमारा एक नियम बन जाता है।
जी बिल्कुल। जी।
तो बात करते हैं कन्या राशि की, कैसा रहेगा इन जातकों का आज का दिन?
कन्या राशि के जातकों का आज मन प्रसन्न रहेगा, जैसा चाहे वैसे करने की क्षमता रहेगी। आज ये एक हमारे में टैरो में एक कार्ड होता है भूपेश जी, द मैजिशियन. आज ये जादूगर की तरीके से कार्य करेंगे, यानी कि जो भी कुछ करेंगे उसमें सब में सफलता मिलेगी, एक जादूगर की तरह से उभर के आएंगे आज इनका।
कन्या राशि वालों के लिए तो आज मैजिशियन का कार्ड आया है,
जी बिल्कुल, द मैजिशियन. इनका शुभ रंग होगा पीला, शुभ अंक होगा चार। उपाय है मेडिटेशन करें।
ये बड़ा अच्छा उपाय है। अगर पर्सनली मैं बात करूं राखी जी, दर्शकों, मेडिटेशन से हर तरह के उपायों से एक तरह से कहते हैं कि सारे उपायों का जीस्ट ऑफ द स्टोरी जब आ जाती है, कैसे ना कहते हैं ना राखी जी कि हाथी के पाँव में सबके पाँव आ जाते हैं, और अगर आपने किसी जड़ में पानी दे दिया तो वो पूरे पौधे पेड़ में पानी, फलों में, पत्तियों में पानी चला जाता है।
जी। जी। जी।
उसी तरह से अगर मेडिटेशन ध्यान करता है कोई इंसान तो सारे उपाय खुद ब खुद हो जाते हैं। ऐसा सही है गलत है?
बिल्कुल सही बोल रहे हैं आप। मेडिटेशन से आपको बिलीव नहीं होगा भूपेश जी, आप वो सब कुछ जो आपने सोचा भी नहीं होगा वो सब कुछ पाने की क्षमता रखता है मेडिटेशन, यदि आप उसको अच्छी तरीके से करें।
कहते हैं ना कि खुली आंखों से हमको वो दिखता है जो ये संसार है जो कि नहीं है, जो माया है, और बंद आंखें करने से हमको वो दिखता है जिसका ये संसार है, जिसने संसार बनाया, या कि यानी कि वो परमपिता परमेश्वर।
जी बिल जी बिल्कुल। जी बिल्कुल।
तो मेडिटेशन तो अवश्य करना चाहिए।
जी बिल्कुल, हम कहते हैं ना मेडिटेशन के थ्रू हम अपने अंतरात्मा को पहचान पाते हैं।
जी बिल्कुल।
जो ये तो हमारा मात्र एक शरीर है, मेडिटेशन हमें हमारी आत्मा को दिखाता है। आत्मा का अर्थ होता है परमात्मा।
जी
तो यानी जब हम आत्मा प्राप्त हो जाएगी तो यानी कि आपकी जो कनेक्टिविटी है वो परमात्मा से जुड़ जाती है और फिर हमें सब कुछ प्राप्त हो जाता है जो हम कभी बिलीव भी नहीं कर सकते।
जी बिल्कुल, और बहुत अप्रत्याशित रूप से चमत्कार घटित होते हैं मेडिटेशन के बाद, और इतनी जो सोई हुई शक्तियां हैं वो जागृत हो जाती हैं।
जी बिल्कुल। जी
कहते हैं, कहते हैं कुंडलिनी शक्ति जागृत होना शुरू हो जाती है।
बिल्कुल बिल्कुल, थर्ड आई वगैरह, कुंडलिनी।
जी, थर्ड आई, जैसे शिव नेत्र कहते हैं कई लोग, और कहते हैं कि ये भ्रकुटी के बीच में यहाँ होती है थर्ड आई और ये जागृत हो जाती है।
जी। जी जी जी।
तो बहुत दर्शकों, मेडिटेशन तो आप ये कहना गलत नहीं होगा, अतिशयोक्ति नहीं होगी कि ये सबसे बड़ा उपाय है। इसके बाद कोई उपाय करने की जरूरत नहीं, जिसने ध्यान करना सीख लिया उसने सब सीख लिया।
बिल्कुल, क्योंकि मन शांत होगा तो हम, हमारे अंदर एकाग्रता आएगी, एकाग्रता आएगी तो हम सभी निर्णय अपने किसी भविष्य से संबंधित हम तुरंत ले सकेंगे बहुत आसानी से।
जी बिल्कुल। तो बात करते हैं हम अपनी अगली राशि जो कि है तुला राशि।
तुला राशि के जातकों को आज कोई नया प्रस्ताव आएगा, बहुत सारी खुशियां मनाएंगे। शुभ रंग होगा इनका सिल्वर, शुभ अंक होगा तेईस। उपाय है बड़े बुजुर्गों का सम्मान करें।
तो ये तो बात वहीं आती है कि अपने पितरों का, अपने बड़े बुजुर्गों का सम्मान बहुत आवश्यक होता है, वैसे भी करना चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
और कहते हैं सुबह उठ के अपने गुरु और अपने माता पिता के चरण जरूर छूने चाहिए।
बिल्कुल ज़रूर। आप डेली छुएं तो आपको उसका प्रभाव बहुत जल्दी देखने को मिलेगा। और ये ना सोचें कभी भी कि आप किसी अच्छे कार्य के लिए बाहर जा रहे हैं और घर में आप माता पिता को कोई उनके हृदय को ठेस पहुंचा के जा रहे हैं, तो कभी सफलता आपके हाथ नहीं लग सकती भूपेश जी।
जी, हालांकि कलयुग का प्रभाव है तो ये बात कहना तो उतना आसान है, लेकिन इसको उतारना बहुत मुश्किल है दर्शकों, लेकिन उतारना चाहिए क्योंकि यही हमारी संस्कृति कहती है।
जी।
और राशियां क्या कहती हैं आपको बताएंगे एक ब्रेक के बाद। समय हो चला है एक और ब्रेक का, तो दर्शकों बने रहिए हमारे खास कार्यक्रम दर्पण नक्षत्र में। क्या कहती है हमारी राशि, कैसा हो हमारा विजिटिंग कार्ड, कैसा रहेगा हमारा भविष्य, कौन सा रंग करता है हमको सूट, क्या कहता है हमारा आज का भविष्य फल, नौकरी में कब मिलेगी तरक्की, व्यापार में कैसे होगी बढ़ोतरी, विवाह, संतान, सम्मान, प्रतिष्ठा व ऐसे कई सवालों के जवाब के लिए
मैं आ रही हूं आपकी सभी समस्याओं का समाधान लेकर दर्पण नक्षत्र में।
स्वागत है दर्शकों आपका हमारे खास कार्यक्रम दर्पण नक्षत्र में। एक बार फिर से जो राशियां रह गई थी ब्रेक पे जाने से पहले, अब हम बात करेंगे उनके बारे में, कैसा रहेगा उन जातकों का आज का दिन, और बताएंगे हमारी एक्सपर्ट राखी जी। राखी जी, वृश्चिक राशि के जातकों का कैसा रहेगा आज का दिन?
वृश्चिक राशि के जातकों को किसी वरिष्ठ जन से भय रहेगा। वो वरिष्ठ जन आपके परिवार में, घर में, समाज में या आपके ऑफिस में भी हो सकते हैं। इनका दिन मिला जुला बीतेगा। शुभ रंग होगा इनका सफेद, अंक होगा सात। उपाय है गौ माता की सेवा करें।
तो दर्शकों भाई, जो वृश्चिक राशि वाले जातक हैं, आज अगर नौकरी पे जा रहे हो आप तो बॉस से तो बस यस बॉस जी सर ही कहिए, वैसे भी यस बॉसिज्म ही होता है तो जी कहिए, क्योंकि बॉस इज़ ऑलवेज राइट। तो कहीं ना कहीं आप झगड़ा मत कर लीजिए और ना ही परिवार में किसी से कोई झगड़ा करिए। बस आज का दिन तो शांति से निकालिए। और उसमें भी अच्छा उपाय हमारी एक्सपर्ट ने बताया है, गौ माता की गाय को जाके कुछ सेवा कीजिए, कुछ उन्हें चारा खिलाइए या रोटी खिला दीजिए।
सेवा कीजिए,
तो धनु राशि की अगर हम बात करें, उनके जातकों का कैसा रहेगा दिन राखी जी?
धनु राशि के जातकों को आज ये बहुत नर्वस महसूस करेंगे। दिन इनका मिला जुला बीतेगा।
कहीं ना कहीं जी जी।
शुभ रंग होगा इनका नीला, शुभ अंक होगा नौ। उपाय है जरूरतमंद की सहायता करें।
जी, बात वहीं आती है निराश्रितों की या जरूरतमंदों की सहायता करें, उनको जो हो सके अपने अपने तन मन धन से उनकी सेवा करें, ज, ज, जितना जो निकाल सके।
बिल्कुल। एक और बात बताना चाहूंगी इसी बात पर भूपेश जी, कभी-कभी जब आपको ये लगता हो ना कि यदि हमने कोई कई वर्ष पूर्व कोई मन्नत मांगी थी
जी।
जिसको कि हम भूल चुके हैं, क्योंकि हम लोग अपने पूरे जीवन काल में न जाने कितने मंदिरों में घूम जाते हैं और हमें यह भी नहीं पता होता कि हम किस मंदिर में क्या मन्नत मांग के आए थे।
बिल्कुल बिल्कुल।
हम भूल जाते हैं दस साल, पंद्रह साल, बीस साल पुरानी बात।
जी।
ये भी हमारे आगे जाके फ्यूचर को बहुत कहते हैं ना प्रभाव प्रभाव बिल्कुल रुकावट आती है।
रोक रुकावट आ जाती है।
तो इस चीज़ को भी मैं जो बताना चाहूँगी व्यूवर्स को कि जब आप ऐसी मन्नतों को भूल जाएं, उसका भी निवारण बता रही हूँ। और इस प्रकार की जो कि हमने कहाँ मांगी, कब मांगी और कैसे मांगी थी, उसका उपाय होता है कि आप कुछ ना करें। अगर मन्नत भूल गए हैं तो किसी मंदिर में जाके, किसी शिवालय में जाके, अनाथालय में जाके या किसी वृद्धाश्रम में जाके आप ये बोल के मन में कि मेरे द्वारा की गई जो मन्नत यदि मैं भूल चुका हूँ या भूल चुकी हूँ कि बदले में तीस चालीस लोगों को जो भी हम, हम जो भी संभव हो सके भूपेश जी, फल या खाने के पैकेट जैसे कुछ पूड़ी और सब्जी ले जाके दान कर दें, तो ये प्रभाव भी हमारा पूरा खत्म होता है, क्योंकि मैंने इसको स्वयं पर
जो भी ऐसी जी। तो ये तो राखी जी आपने एक बहुत बड़ी बात बताई है, रामबाण बताया।
होते देखा है।
दर्शकों मैं आपको बता दूं, कई बार ऐसा हो जाता है भूल चूक वश, किसी भी कारणवश हम लोग मन्नतें तो बहुत से मंदिरों में जाके मनाते हैं, और बट ऑब्वियस बात है कि जब हमारे काम नहीं बन रहे होते तो हम हर जगह माथा टेकते हैं, मन्नत मांग के आते हैं, और कहीं ना कहीं ये बात भी सत्य है कि हम लोग भूल जाते हैं समय के प्रभाव से।
जी बिल्कुल। जी।
तो एक बहुत अच्छी आपने एक बात बताई है कि अगर ऐसा कुछ हुआ है तो किसी मंदिर में जाके आप अपने जो पुराना आप कहीं कोई मन्नत भूला है जो आपको याद नहीं आ रही है, वहाँ जाके उस बारे में प्रायश्चित करके और आप 10, 20, 30, 40 जो भी लोग हैं उनको आप भोजन करा सकते हैं, प्रसाद करा सकते हैं और उस बात की माफ़ी मांग सकते हैं, तो कहीं ना कहीं अप्रत्याशित रूप से वहाँ फ़ायदा हो जाएगा।
जी। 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 पूरा फायदा, अप्रत्याशित पूरा फायदा होगा आपको।
जी।
आप ये देखेंगे कि हम कभी-कभी फील करते हैं रुकावट आ रही, क्यों आ रही है, कि अरे हमने तो, हमें तो ये भी भूल जाते कि हमने कोई मन्नत मांगी थी, लेकिन अगर हम ध्यान करें तो हम इस जीवन काल में न जाने कितनी मन्नतें मंदिरों में जा जाके कब कौन सी मांगी थी, कितना बोला था कि नहीं बोला था, ये भी भूल जाते हैं। तो सबसे अच्छा निवारण होता आप दान करें, इसका तात्पर्य दान करें, भूखों को भोजन करा दें, तो ये हमारा सब रिलीज हो जाता है।
जी। जी बिल्कुल। और राखी जी, अगर मैं एक आपसे बात पूछूं, कई दर्शक हमसे ये जानना चाहते हैं कि कई बार लोगों के जो मार्ग अवरुद्ध हो जाते हैं, उनके भविष्य रुक जाते हैं, तो कुछ लोग कहते हैं कि पितृदोष है या पितरों की कुछ नाराजगी है, तो वो क्या करें कि कुछ बुजुर्गों को कुछ खाना खिलाएं, भोजन कराएं, या क्या कर सकते हैं?
जी। हाँ बिल्कुल बिल्कुल हाँ।
एक जनरल अगर हम आप, आपसे बात पूछें तो।
जी, पितृदोष के लिए देखिए आपको जो हम कहते हैं ना कि वो वार्षिक रूप से पितरों के श्राद्ध, उसको नियम अनुसार करें और बहुत अगर आप परेशानी ना हो तो आप लोग प्रतिदिन अपने घर के मेन डोर पर, जो आपके घर का जो प्रवेश द्वार है, मुख्य द्वार है, उस पर सरसों के तेल का दीपक प्रतिदिन पितरों के नाम से लगाते समय बोले कि उसमें सब पितर आ जाते हैं भूपेश जी।
जी, श्राद्ध पक्ष आते हैं जी, पंद्रह दिन के। जी। मुख्य द्वार है जी। जी जी।
आपके बिल्कुल सारे ज्ञात अज्ञात सारे पितर आ, जो आपके पूरे बहुत पूर्वज।
ज्ञात अज्ञात। जी जी। मतलब दादा के तरफ के, नाना नाना के तरफ के।
जी, क्योंकि हम इनको कुछ नहीं दे सकते, हम इनको मात्र एक दीपक सरसों का दे रहे हैं, कुछ भी नहीं दे सकते, तो उससे भी बहुत इफेक्ट पड़ता है।
बिल्कुल बिल्कुल।
और आप श्राद्ध नियमानुसार करिए और पितरों के नाम से दीपक जलाएं, उनको जिस समय श्राद्ध आते हैं नियम अनुसार उनकी आप सेवा करते रहें, कौओं को कहते हैं ना भोजन भी डालते हैं, ये सब करें तो आपका, और खुद पर भी ध्यान दें, ये नहीं अपने स्वयं के, अपने स्वयं के कर्म, अपने स्वयं के, अपने, ये नहीं कि आपने पितरों को सब कुछ कर दिया और अगले दिन से फिर आप दूसरे का बुरा करने लग रहे हैं जाकर, नो नो, आप खुद पर भी ध्यान दें, खुद के कर्मास को, उसको कहते हैं कर्मास रिलीज करना, वो रिलीज करने होंगे, पितरों की सेवा करनी होगी, एकमात्र दीपक सरसों का आपने द्वार पर दिखाना होगा और नियम अनुसार वार्षिक श्राद्ध करना होगा।
जी बिल्कुल, ये बहुत महत्वपूर्ण बात बता रहे हैं आप। जी बिल्कुल। जी। बहुत अच्छी बात बताई आपने। और साथ साथ अगर हम अपने सच्चे दिल से भी उन पितरों से जो ज्ञात हैं और अज्ञात हैं उनसे अगर माफ़ी भी मांगते हैं अपनी भूल चूकों की, तो वो भी पितृ हमारे खुश होते हैं और माफ़ कर देते हैं।
जी। बिल्कुल प्रसन्न होते हैं।
बात करते हैं अगली राशि जो कि है मकर राशि। मकर राशि के जातकों का कैसा रहेगा दिन, बताएंगे हमारी एक्सपर्ट।
मकर राशि के जातकों की आज वाद विवाद होने की संभावना है, दूर रहेंगे तो अच्छा है। शुभ रंग होगा इनका ग्रे यानी स्लेटी, अंक होगा इनका छह, उपाय होगा घर में मंग गूगल की धूप जलाएं और पूजा अर्चना करें।
जी, ये उपाय राकेश जी पहली बार आया गूगल की धूप, तो ये तो गूगल बाजार से मिल जाती है।
जी जी बिल्कुल, गूगल की धूप भूपेश जी, अगर घर में नेगेटिव एनर्जी फैल रही होगी या आपको डाउट होता है कि हम हमारे घर में कलेश चलता रहता है प्रतिदिन या लड़ाई झगड़े करते हैं हम लोग, तो कपूर या गूगल की धूप, जिसको मेन तो पूजा पाठ में जो हनुमान जी की पूजा में इसका प्रयोग किया जाता है और ये फ्रेशनेस करवाती है।
जी बिल्कुल। जी बिल्कुल।
घर में आपकी कोई नेगेटिव एनर्जी होगी तो मात्र एक गूगल की धूप आप घर में, पूरे घर में जला के दिखा दीजिए, तो इससे एक सकारात्मकता उत्पन्न होती है। तो इससे हमें हमारे खुद में भी एक पॉजिटिव एनर्जी आती है और सारे घर में पॉजिटिविटी फैल जाती है।
कहने का अर्थ है अगर हम हवन नहीं कर सकते तो पूरा पूरा प्रभाव हवन का कपूर और गूगल की धूप से हो जाता है और नेगेटिविटी दूर होती है।
बिल्कुल बिल्कुल, अगर आप लोग नियम से भी इसको रोज एक गूगल की धूप जलाएं तो बहुत फायदा पहुंचेगा।
ये बहुत अच्छा उपाय बताया आपने राकेश जी। मतलब अपने कार्यस्थल पे भी जला सकते हैं और अपने घर में भी।
जी बिल्कुल।
जी, तो कुंभ राशि के जातकों का कैसा रहेगा राखी जी आज का दिन?
कुंभ राशि के जातकों को कोई अपना मिलने आ सकता है, कोई जरूरी निर्णय लेंगे। शुभ रंग होगा इनका नारंगी, शुभ अंक होगा आठ। उपाय है गाय को हरा चारा खिलाएं।
जी, कहीं ना कहीं हमारे कार्यक्रम के द्वारा यही बताया जाता है कि जो बहुत छोटे-छोटे उपाय हैं वो आप करें तो ज़िंदगी में, जीवन में कैसे तरक्की मिल सकती है। बात करेंगे मीन राशि की।
मीन राशि के जातकों को आज निर्णय लेने में संकोच करेंगे, दुविधा की स्थिति बनेगी। शुभ रंग होगा इनका काला, शुभ अंक होगा छह। उपाय होगा माता पिता के चरण छुएं।
तो माता-पिता के चरण छूना, जैसे कि पहले भी बात आई है कि अपने माता-पिता और गुरु का तो सम्मान सदैव सर्वदा करते रहना चाहिए, और ये उपाय भी यही आ गया है कि मीन राशि के जातकों आपको तो माता-पिता के चरण छूने ही छूने हैं। तो ये थी आज की बारह मुख्य राशियां जिनके बारे में हमारी एक्सपर्ट ने बताया, इनके उपाय बताए, शुभ रंग शुभ अंक सब बताए। तो अब हम बात करेंगे आने वाले दिनों में और राशियों के बारे में। इजाज़त दीजिए, नमस्कार।
नमस्कार।